चलिए आज हम यहाँ पर बनाने वाले हैं ऑटोमेटिक Solar light, जो कि 3.7 वोल्ट का battery से यहाँ पर बनाने वाले हैं। और ये जो हम खास करके बना रहे हैं दोस्तों, ये बाहर के लिए बना रहे हैं। इससे पहले जो हमने बनाया था 3.7 वोल्ट, यही battery का हमने यूज किया था और ये Transistor हमने यूज किया था, ठीक है। तो उसको हमने क्या बनाया था, मोबाइल का चार्जर से जो कि इनपुट कराने के लिए हमने बताया था कि उसमें मोबाइल का चार्जर से जो है कि आप डायरेक्ट एसी से जो 5 वोल्ट इसमें इनपुट कराते थे तो वो क्या था कि बनता और चालू होता था। इसमें क्या हम बनाएंगे कि सोलर से बनाएंगे, लेकिन यहाँ पर क्या है कि कोई भी हम एल डी आर यहाँ पर नहीं यूज करने वाले हैं, बिना एल डी आर से यहाँ पर बनाएंगे। तो सिंपल देखा जाए तो यहाँ पर सर्किट जो है कि छोटा सा है और सब कुछ यहाँ पर सेम ही है, बस थोड़ा सा यहाँ पर अलग है, सिर्फ एक रजिस्टर का यहाँ पर अलग है दोस्तों। यहाँ पर हमने इसको अलग से यूज किया है, क्यों किया है, किस लिए किया है, आपको यहाँ पर वीडियो में सारा कुछ यहाँ पर पता चल जाएगा। तो चलिए यहाँ पर कनेक्शन करते हैं। उससे पहले एक चीज़ आपको बता दें, अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया दोस्तों तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर जो भाई लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पर चलिए इसका कनेक्शन हम बताते हैं। और जैसा कि हमने आपको बताया, एक रजिस्टर हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं। तो जैसा कि होता क्या है कि मोबाइल का चार्जर से जब भी हम यहाँ पर यूज करते हैं तो जब भी लाइन आता है तो वो क्या है कि डायरेक्ट यहाँ पर जो है कि 5 वोल्ट यहाँ पर बनता है, ठीक है। मोबाइल का चार्जर से अगर हम लोग यूज करते हैं तो। सोलर में क्या है कि ऐसा नहीं होता है, जब मान लीजिए कि रात है तो धीरे धीरे जो है कि दिन होता है वो, और जैसे ही दिन हो जाएगा तो ये लाइट बंद हो जाएगा, और जैसे ही रात होगा तो ये लाइट जो है कि चालू हो जाएगा। और चार्जिंग भी ये automatic करेगा, आपको चार्ज करने के लिए ज़रूरत नहीं है। तो जैसे कि हमने आपको बताया, ये बाहर के लिए बना रहे हैं, अंदर के लिए नहीं, क्योंकि अंदर में ये काम ही नहीं करेगा दोस्तों, ये बंद नहीं होगा, ये बाहर के लिए हम बना रहे हैं, ठीक है। तो जैसे कि देखिए ये डायोड सेम टू सेम उसी तरीक़ा से जुड़ेगा दोस्तों। तो इसको हम इस तरीक़ा से जोड़ ले रहे हैं। ये सिल्वर पट्टी इस साइड है और सिल्वर पट्टी इस साइड है, ब्लैक पट्टी इस साइड है। तो चलिए इसको यहाँ पर हम इसको जोड़ लेते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर चेंजिंग है दोस्तों, ज़्यादा यहाँ पर चेंजिंग है नहीं, वो आपको वीडियो पे यहाँ पर समझ में आ जाएगा। तो चलिए इसको हम जोड़ लेते हैं। चलिए यहाँ पर हमने इस तरीक़ा से जोड़ लिया है। और जैसा कि हमने बोला जो एक इस तरह जो रजिस्टर हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं दोस्तों वो ये है। तो इसको आपको क्या करना है, बस जिस तरीक़ा से डायोड हम यहाँ पर हमने लगाया उसी तरीक़ा से यहाँ पर सेम टू सेम इसको भी यहाँ पर सोल्ड कर लेना है। तो चलिए इसको भी कर लेते हैं। इसको करने से हो गया क्या दोस्तों, चलिए वो भी आपको हम बताते हैं यहाँ पर। जैसा कि हमने आपको बताया सोलर में होता क्या है कि वहाँ पर डायरेक्ट आपको वहाँ पर जो है कि 4 वोल्ट 5 वोल्ट आपको नहीं मिलता, आपको सोलर जो है कि 4 वोल्ट का ही यूज करना है, ज़्यादा नहीं, ये 5 वोल्ट का जो होता है सोलर वही आपको यूज करना है, छोटा वाला, ठीक है। तो ये देखिए हमने इस तरीक़ा से इसको सोल्ड कर लिया है। और इसमें टच ना हो इसको अलग रखिएगा। और ये जो एक रजिस्टर हम यहाँ पर ले रहे हैं, सारा कुछ आपको नंबर जो कि डिस्प्ले में दिखता होगा दोस्तों। तो इसको हम यहाँ पे इसको सोल्ड कर देते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर देखा जाए तो ये सर्किट कंप्लीट है। तो ये रजिस्टर मेरा यूज करने का मतलब ये हुआ दोस्तों कि जैसा कि सोलर में होता है क्या है कि डायरेक्ट जो है कि वहाँ पर फोर वोल्ट फाइव वोल्ट यहाँ पर नहीं मिलता है, धीरे धीरे दिन होता है तो धीरे धीरे यहाँ पर मिलता है। इसके कारण जो ये रजिस्टर जो है कि जल्दी से इसको ऑफ कर सकेगा जैसे दिन होगा। तो मालूम चला दोस्तों कि यहाँ पर दिन हो चुका है और ये लाइट जो है कि बंद ही नहीं होगा जब तक उसको फोर वोल्ट फाइव वोल्ट ना मिले। जैसा कि मोबाइल का चार्जर में क्या होता है कि जैसे ही लाइन आता है वहाँ पर उसको डायरेक्ट ही फाइव वोल्ट मिल जाता है, तो ये तुरंत ही ये बंद हो जाता है। तो सोलर में अलग है, सोलर में वैसा नहीं होता है। तो चलिए अभी क्या है कि इसका जो ये माइनस पॉइंट है यहाँ पर हम जोड़ लेते हैं बैटरी का। तो बैटरी का यहाँ पर माइनस पॉइंट हम यहाँ पर सोल्ड कर लेते हैं। ठीक है, इसको हमने यहाँ पर सोल्ड कर लिया है। और अभी जैसे ही इसको हम यहाँ पर ठिकाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर ये जल जाएगा, क्योंकि ये बाहर के लिए हम बना रहे हैं, यहाँ पर कोई भी स्विच का हम यूज नहीं कर रहे दोस्तों। यहाँ पर जो भी होगा सब कुछ ऑटोमेटिक होगा, यहाँ पर आपको बंद करने का ज़रूरत नहीं है। और ये एक लाइट रहा मेरे पास, तो हम इसी लाइट का यूज कर रहे हैं फोर वोल्ट। आपके पास जो भी फोर वोल्ट का लाइट हो उसको आप यूज कर लीजिएगा। तो इसका माइनस पॉइंट जो है Transistor का ठीक बीच वाला पॉइंट पे सोल्ड कर रहे हैं। ठीक है, माइनस पॉइंट बीच वाला पे, और ये जो बचा मेरा प्लस पॉइंट, ये रजिस्टर का जो ये पॉइंट है यहाँ पर इसको हम सोल्ड कर देंगे दोस्तों। ठीक है, यहाँ पर हमने इसको सोल्ड कर लिया है। और अभी बचा ये जो बैटरी का जो प्लस पॉइंट, आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीक़ा से हमने किया है, आपको यहाँ पर दिख रहा है। तो ये वाला यहाँ पर जैसे टच करेंगे दोस्तों तभी एलईडी देखिए यहाँ पर जो है कि ऑन हो जा रहा है। ठीक है, तो अभी यहाँ पर जो है कि हमको सप्लाई देना होगा सोलर का। तो सोलर का सप्लाई आपको कहाँ पे आएगा दोस्तों वो चीज़ आपको बता दें। तो ये जो दोनों रजिस्टर है, ठीक है, ये आप देख रहे हैं, यहाँ पर होगा माइनस पॉइंट और यहाँ पर आएगा प्लस पॉइंट। ठीक है, तो इसको आपको यहाँ पर इसको सोल्ड ही कर देना है। तो चलिए यहाँ पर हम इसको सोल्ड ही कर देते हैं ताकि आपको यहाँ पर चेक करके दिखा सकें। घर में तो आप इसको बिल्कुल भी यूज मत कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ये घर में काम नहीं करेगा, ये जब भी करेगा बाहर में काम करेगा, क्योंकि ये सोलर के लिए हम इसको बना रहे हैं। तो ये अभी ऑन हो चुका है यहाँ पर। तो सोलर जैसा कि हमने आपको बताया, यहाँ पर आपको माइनस देना है, यहाँ पर आपको प्लस देना है। तो अभी फ़िलहाल मेरे पास तो अभी सोलर जैसे कि अंदर है हम, तो यहाँ पर तो धूप नहीं आएगा दोस्तों, तो हम यहाँ पर पावर सप्लाई को यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए, इस अभी हमने जीरो वोल्ट यहाँ पर सेट करके रखा है। ठीक है, तो इसका जो ये माइनस है हम यहाँ पर लगाते हैं जैसा कि हमने आपको बताया, और ये प्लस है इसका हम यहाँ पर लगाते हैं। तो सोलर में होता क्या है कि धीरे धीरे जो है कि वहाँ पर लाइट बढ़ता है दोस्तों। तो चलिए हम इसको यहाँ पर बढ़ाते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि देखिए ये इस तरीक़ा से यहाँ पर बंद होता है। यहाँ पर ये बाहर के लिए हम आपको बताया। अभी देखिए थ्री वोल्ट यहाँ पर हमने दिया, यह है कि बंद हो चुका है। तो यहाँ पर जो है कि रजिस्टर अगर हटा देंगे दोस्तों तो ये क्या है कि जल्दी बंद नहीं होगा। ठीक है, अब इसको कम करेंगे फिर से आ जाएगा, यहाँ पर बढ़ाएंगे तो ये बंद हो जाएगा। ठीक है, तो आपको सोलर का इनपुट यहाँ पर कराना है, कोई भी यहाँ पर स्विच वगैरह नहीं रहेगा दोस्तों। ठीक है, ये चीज़ आपको यहाँ पर समझ में आ गया है।
तो इस तरीक़ा से जो है कि आप बाहर में इसको लगा सकते हैं, अंदर में बिल्कुल भी मत लगाइएगा, काम नहीं करने वाला, ठीक है। ये बाहर के लिए। चलिए अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर से कीजिएगा, जो भाई लोग चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हर तरीके का वीडियो दोस्तों यहाँ पर लाते रहते हैं। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।